ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर k m sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए समझते हैं कल 16 अगस्त 2024 कैसा बीतेगा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों का। और सबसे पहले पंचांग को हम देखते हैं। देखिए, कल श्रावण शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि रहने वाली है और ये एकादशी तिथि जो है सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। उसके उपरांत द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा मूल नक्षत्र में गोचर करेंगे और उसके बाद पूर्वाषाढ़ नक्षत्र में चंद्रमा का प्रवेश होगा। विष्टि या भद्रा नौ बजकर चालीस मिनट प्रातःकाल तक रहेगा। भवकरण आठ बजकर अंठावन मिनट तक रहने वाला है। 16 अगस्त को राहु काल ग्यारह से लेकर साढ़े बारह के बीच में होगा। कल के दिन चंद्रमा धनु राशि में गोचर करेंगे। तो आइए समझते हैं प्रत्येक लग्न पर इसका क्या प्रभाव होता है। प्रारंभ करते हैं मेष लग्न से। देखिए, कल के दिन आपको मिश्रित परिणाम मिलेंगे। जो आपके आमदनी है उसमें उन्नति के योग दिखाई दे रहे हैं। मानसिक और शारीरिक रूप से आप थकावट महसूस कल के दिन कर सकते हैं। <clears throat> परिवार के सदस्यों के साथ सकारात्मक वार्तालाप भी कल हो सकती है। कार्य व्यवसाय में परिश्रम के फलस्वरूप अच्छे परिणाम भी आपको मिलेंगे। यात्रा करते समय आपको सतर्क रहना चाहिए। शिक्षा के क्षेत्र में आप अच्छा प्रदर्शन करने के लिए समय अवश्य निकालें। जीवन साथी के साथ रिश्ते आपके मधुर होंगे। 71% तक का समय आपके लिए अच्छा है। कल का जो शुभ रंग है वो 9 और शुभ, शुभ अंक 9 और शुभ रंग पीला बन रहा है। उपाय के लिए सुंदरकांड का पाठ कीजिए, सारी बाधाएं दूर होंगी। वृषभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, वृषभ लग्न वाले जातकों का मानसिक व्याकुलता या तनाव का सामना कल के दिन करना पड़ सकता है। वित्तीय मामले यानी फाइनेंशियल मामलों में थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत पड़ेगी। परिवार में माता-पिता के साथ रिश्ते जो हैं आपके मजबूत होंगे। कार्य व्यवसाय को लेकर विदेश यात्रा होने की संभावना दिख रही है। भाग्य आपके पक्ष में होगा। पढ़ाई में मन पहले की अपेक्षा आपका कल ज्यादा लगेगा और जीवन साथी के बीच समझदारी आपकी बनी रहेगी। संपत्ति को लेकर भाइयों के साथ वाद विवाद होने की संभावना दिख रही है। समाज में दिए गए योगदान की सब सराहना भी आपको करेंगे कल। कुल मिलाकर कल का दिन आपके लिए 76% तक अच्छा है। कल का शुभ अंक 2 और शुभ रंग बैंगनी बन रहा है। उपाय के लिए कल के दिन गायत्री मंत्र का जाप कीजिए, दिन आपका अच्छा होगा। अब हम अगले लग्न की बात करते हैं, मिथुन लग्न।
देखिए, कल का दिन आपका सामान्य रहेगा। नए विचारों का समावेश होने के कारण आपके अंदर ऊर्जा का संचार होगा, लेकिन फाइनेंशियली रूप से सतर्क रहिए। अनावश्यक खर्च आपके बजट को बिगाड़ सकते हैं और निवेश अगर कहीं करना हो तो कल के दिन ना कीजिए। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, परिवार में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। सहकर्मियों के सहयोग से कार्य क्षेत्र में लक्ष्य की आप प्राप्ति भी कर पाइएगा। कल के दिन की गई यात्रा आपके लिए असुविधाजनक रहेगी, इसलिए यात्रा को टाल दीजिएगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। कुल मिलाकर कल का दिन बहत्तर प्रतिशत तक आपके लिए अच्छा है। कल का शुभ अंक पाँच और शुभ रंग गुलाबी बन रहा है। कल के दिन आपको ओम सूर्याय नमः का जाप करना चाहिए, जिससे कि दिन अच्छा बीते। कर्क लगन की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से दिन आपका जो रहेगा सामान्य रहने वाला है। कार्यों में सुधार देखने को मिल सकता है। अप्रत्याशित खर्च का सामना भी कर, करना पड़ सकता है। परिवार में चल रहे मनमुटाव को दूर करने का प्रयास करेंगे। सम, साझेदारी में अगर किसी प्रकार का काम कर रहे हैं तो उसमें आपको लाभ मिलेगा। धार्मिक यात्रा से धन खर्च होने की संभावना दिखाई दे रही है। परिश्रम के बाद परीक्षा में सफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करेंगे। संपत्ति के मामले में कल का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा और समाज में आपके मान पद प्रतिष्ठा बनी रहेगी। कुल मिलाकर कल का दिन पचहत्तर प्रतिशत तक आपके लिए अनुकूल है। कल का शुभ अंक सात, शुभ रंग नीला बनकर आ रहा है। उपाय के लिए कल के दिन गरीब व्यक्ति को अगर कुछ खाने या किसी वस्त्र का दान कीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आपका आत्मविश्वास बड़ा चढ़ा रहेगा। वित्तीय मामलों में सावधानी से निर्णय लेना चाहिए। पैरों में दर्द की शिकायत कल हो सकती है। परिवार के साथ कल आप सकारात्मक माहौल बना बना रहेगा परिवार के लोगों के साथ, जिसके कारण मन भी प्रसन्न रहेगा। कार्य के एक्सपेंशन के लिए कल का समय अच्छा है और कलीग्स का आपको सहयोग भी मिलेगा। मित्र रिश्तेदार इस समय सहयोगी होंगे। धार्मिक स्थल की यात्रा आपकी हो सकती है। भाग्य कल आपके पक्ष में रहेगा। उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए समय जो है अनुकूल दिख रहा है। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग भी कल आपको मिलेगा और समाज में मान सम्मान भी प्राप्त होगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन 80 प्रतिशत तक आपके फेवर में रहेगा। कल का शुभ अंक पाँच और शुभ रंग गहरा पीला बन रहा है। उपाय के लिए सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय ओम आदित्याय नमः का जाप कीजिए या आप तीन बार ओम आदित्याय नमः बोलकर जल चढ़ाइए तो दिन अच्छा होगा। कन्या लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन सामान्य रहने वाला है। आपके प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों ही लाइफ में आप ऊर्जावान महसूस करके महसूस होंगे। छोटी मोटी समस्या तो कल आपको थोड़ी परेशान करेंगी, उसके लिए आप पहले से प्रिपेयर रहिए। पारिवारिक रिश्ते जो हैं वो मजबूत होंगे, कार्य व्यवसाय में आपको सफलता मिलेगी। धार्मिक यात्राएं करना चाहते हैं तो वो सुखद रहेगी और दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच में मनमुटाव जो रहेगा वो एक दूसरे के मनमुटाव को दूर करने का प्रयास करेंगे। प्रेम प्रसंग में आपके कुछ मतभेद हो सकते हैं। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिए। छिहत्तर प्रतिशत का दिन अच्छा है। कल का शुभ अंक तीन और शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए कल का बुध का जो बीज मंत्र होता है ओम ब्रांग ब्रिंग ब्रोंग सा बुधाय नमः, इसका जाप कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। देखिए, ज्योतिष में ये कहा गया है कि अगर आपके ग्रह खराब हो जाते हैं तो उसको मंत्र, यंत्र या तंत्र से आपको एनर्जाइज करना पड़ता है, उसको एक्टिवेट करना पड़ता है। तो इस श्रृंखला में आप रत्न पहनते हैं और कभी आपको पूजा कराने की भी सलाह दी जाती है। और आज के इस भाग दौड़ वाले समय में जहां पर आपके पास समय किसी भी कारण से आपको नहीं मिल पाता है, चाहे आप विदेश में हैं वहां पर आपको पंडित अवेलेबल नहीं है, या अपने देश में आपके पास समय अवेलेबल नहीं है, तो kundali expert का जो मोबाइल ऐप आपको दिख रहा है इसमें ऑनलाइन पूजा का भी आपको फीचर दिखाई देगा। किसी भी ग्रह की शांति पूजा हो, चाहे कुछ विशेष अनुष्ठान हो, जैसे कर्ण पिशाचनी, दस महाविद्या, महामृत्युंजय, बगलामुखी, इन सभी पूजा को हमारे जितने भी पंडित हैं वो आपको ऑर्गेनाइज करके करते हैं और इसके लिए आपको kundali expert का मोबाइल ऐप आज ही डाउनलोड करना चाहिए। देखिए, अब हम तुला लग्न की बात करते हैं। कल के दिन काम को लेकर थोड़ा सा परेशानी का अनुभव करेंगे। हालांकि संध्या काल होते होते सकारात्मक परिणाम आपको मिलेंगे। आमदनी के नए अवसर प्राप्त होंगे। फाइनेंस आपका कल अच्छा रहेगा। परिवार में बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। यात्रा करना आपके लिए सुखद रहेगा। करियर के लिए बनाई गई कोई भी योजना जो है कल आपकी सफल हो सकती है। जीवन साथी के साथ मिलकर भविष्य की योजना बनाएंगे। लीगल मामले अगर आपके चल रहे हैं तो वो आपके पक्ष में कल आने की संभावना दिख रही है। ट्रांजैक्शन करते समय आपको सचेत रहना चाहिए। कुल मिलाकर कल का दिन इक्यासी प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग गुलाबी बन रहा है। उपाय के लिए कल के दिन गरीबों को कुछ खाने की वस्तुओं का दान कीजिए तो दिन अच्छा बीतेगा। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप ऊर्जावान महसूस होंगे। कार्य व्यवसाय में विशेष प्रगति करेंगे। आर्थिक मामले में सुधार होगा। धन के निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी। किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए बड़े बुजुर्गों का सहयोग भी कल आपको मिलेगा। तीर्थ स्थल की यात्रा कल के दिन हो सकती है और उन्नति करने के बहुत सारे अवसर कल आपको प्राप्त होंगे। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके शिक्षा में विशेष ध्यान केंद्रित होगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। कल का दिन कुल मिलाकर सत्तर प्रतिशत तक अच्छा दिख रहा है। कल का शुभ अंक छह और शुभ रंग भूरा बन रहा है। उपाय के लिए मसूर की दाल और गुड़ का कल के दिन दान कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। धनु लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल के दिन किसी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। आय में वृद्धि हो सकती है, लेकिन खर्चों पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए। परिवार के सदस्यों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। पैतृक संपत्ति के लिए चल रहा वाद विवाद समाप्त होगा। परिवार में शुभ कार्य का कल आयोजन हो सकता है। शिक्षा में प्रगति होगी। वाहन खरीदने के कल योग बनते हैं। समाज में आपको मान, पद, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। कुल मिलाकर कल का दिन 78% तक आपके लिए अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक 4 और शुभ रंग सफेद बनता है। उपाय के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नामक द्वादशाक्षर मंत्र का जाप कीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए ओवरऑल सामान्य रहेगा। लक्ष्य की प्राप्ति के लिए सही मार्ग की आप तलाश करेंगे। आर्थिक मामलों में पहले की अपेक्षा सुधार होगा। निवेश करते समय आपको समझदारी का समझदारी का परिचय देना पड़ेगा और उचित होगा कि किसी बड़े बुजुर्गों का राय लेकर अगर आप निवेश करते हैं तो कल आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। अगर आप अविवाहित हैं तो किसी प्रकार के विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। आपका जो भाग्य रहेगा कल आपके पक्ष में रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में सुखियां सुखी मिलेंगी और संपत्ति को लेकर किसी प्रकार की वाद विवाद उत्पन्न हो सकती है। कुल मिलाकर 73% तक का समय आपके लिए फेवरेबल है। कल का शुभ अंक 3 और शुभ रंग पीला बनता है। उपाय के लिए ओम शह शनिश्चराय नमक नमः मंत्र का अगर आप जाप करते दिन अच्छा बीतेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आपको नई प्रकार की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। खर्च की अधिकता रहेगी जिससे आप चिंतित हो सकते हैं। छोटी मोटी स्वास्थ्य समस्याएं कल के दिन हो सकती है। परिवार के सदस्यों के साथ सहयोगपूर्ण सहयोग संबंध बने रहेंगे। कार्य व्यवसाय में धैर्य बनाए रखने की आवश्यकता है। जीवन साथी के साथ जो रिश्ते रहेंगे वो मधुर रहेंगे। वाहन चलाते समय सतर्क आपको कल के दिन रहना चाहिए। वित्तीय ट्रांजैक्शन करते समय आपको सावधानी बरतना चाहिए। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन 68% तक आपके लिए अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक 8 और शुभ रंग लाल बनता है। उपाय के लिए शनि का जो बीज मंत्र है उसका जाप कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। अब हम अंतिम लग्न की बात करेंगे, मीन लग्न वाले जातकों का कल का दिन कैसा बीतेगा। देखिए, कल का दिन आपका सामान्य बीतेगा। परिवार में शुभ समाचार मिलने की संभावना है। संपत्ति संबंधित किसी प्रकार के सकारात्मक समाचार भी आपको मिलेंगे। कार्य व्यवसाय के लिए भी समय अनुकूल दिखाई दे रहा है। माता पिता को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती है। भाग्य का सहयोग मिलेगा। जीवन साथी आपके लिए भाग्यशाली होंगे और वाहन चलाते समय आपको सावधानी बरतना चाहिए।
निवेश करते समय आपको बड़े बुजुर्गों का सलाह लेने के बाद ही निवेश करना चाहिए। धार्मिक क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी। कुल मिलाकर 79% तक का दिन अच्छा है। कल का शुभ अंक सात और शुभ रंग नारंगी बनता है। उपाय के लिए कल के दिन गणेश जी की आराधना कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। तो ये था पूरा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों का कल 16 अगस्त 2024 कैसा बीतेगा। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर k m sinha. ओम नमः शिवाय। देखिए, ज्योतिष में ये कहा गया है कि अगर आपके ग्रह खराब हो जाते हैं तो उसको मंत्र, यंत्र या तंत्र से आपको एनर्जाइज करना पड़ता है, उसको एक्टिवेट करना पड़ता है। तो इस श्रृंखला में आप रत्न पहनते हैं और कभी आपको पूजा कराने की भी सलाह दी जाती है। और आज के इस भाग दौड़ वाले समय में जहां पर आपके पास समय किसी भी कारण से आपको नहीं मिल पाता है, चाहे आप विदेश में हैं वहां पर आपको पंडित अवेलेबल नहीं है, या अपने देश में आपके पास समय अवेलेबल नहीं है, तो kundali expert का जो मोबाइल ऐप आपको दिख रहा है, इसमें ऑनलाइन पूजा का भी आपको फीचर दिखाई देगा। किसी भी ग्रह की शांति पूजा हो, चाहे कुछ विशेष अनुष्ठान हो, जैसे कर्ण पिशाचनी, दस महाविद्या, महामृत्युंजय, बगलामुखी, इन सभी पूजा को हमारे जितने भी पंडित हैं वो आपको ऑर्गेनाइज करके करते हैं। और इसके लिए आपको kundali expert का मोबाइल ऐप आज ही डाउनलोड करना चाहिए।